एक आठ साल का बेटा जिसके पिता शहीद हो जाते हैं मैं शंगार का क्योंकि अब माहौल नहीं है और मैं शंगार से अच्छा है मैं ये सुनाओं सुनिएगा जिसके पिता शहीद हो जाते हैं वो बेटा ये नहीं जानता कि उसके पिताब लोटकर कभी वापस नहीं आएंगे, अपनी मा से पिता के वापस ना आने के बारे में प्रश्न करता है, मा के पास कोई उत्तर नहीं होता, बेटा उस मा से क्या कहता है, मा किस प्रकार मौंस्तब्ध आंगन में बैठी है, ये मेर पूजा का गीत है, शहीद की वंदना का गीत है, मेरा मन है, आप मेरे साथ इस पूजा में सम्मिलित हों, और आपके बीच ये गीत रखती हूं, सुनिए अगर द्रश है, आपके सामने हैं, गीत मैं आपके बीच रखती हूं, चारों तरफ उजाला पर अंधेरी रात थी, जब वो हुआ शहीद उन दिनों की बात थी, आंगन में बैठा बेटा मा से पूछे बार बार, बेटा ये नहीं जानता कि उसके पिताब लौट कर कभी वापस नहीं आएंगे दो तीन दिन से अपनी मा की इस्थिती को देख रहा होता है मा को देखकर अपनी मा से क्या प्रश्न करता है हिना को मैं बहुत-बहुत सादुबाद देती हूँ पहली बार उसने इस मंच पर अपनी प्रस्तुती दी और बहुत अच्छी प्रस्तुती दी सुनिएगा वो बेटा अपनी मा को दो-तीन दिन से देख रहा होता है हैं दोनों हाथ खाली न महंदीर चाई है बिच्छिया भी नहीं पाओं में बिखरे से बाल है लगती थी कितनी प्यारी अब ये कैसा हाल है कुम कुम के बिना सूना सा लगता है श्रंगार दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार बेटा थोड़ी देर के लिए बाहर खेलने जाता है अपने मित्रों के पिताओं द्वारा लाए हुए उपहारों को देखता है उन गिफ्ट्स को देखता है और अपनी मा के पास वापस आता है उन्हें देखकर अपनी मा से वही प्रश्न करता है वो बेटा अपनी मा से क्या कहता है सुनिएगा किसी के पापा उसको नए कपड़े लाए है मिठाईयां वो साथ में पटा खेलाए है वो भी तोने शूज पहन खेलने आया वो भी तोने जूट पहन खेलने आया पापा पापा कहके सबने मुझे को चिड़ाया अब तो बता दो क्यों है सूना आंगन घर द्वार दीपावली पे क्यों न आये पापा पुकी बार बेटा लगातार अपनी मा से प्रश्न करता है उसकी मा उससे कुछ नहीं कहती तो वो अपनी मा से खीट जाता है, रूड जाता है उनके दोनों हाथ पकड़ता है, उन्हें जग जोड़ता है, उनका ध्यान अपनी और आकरशित करता है और वो बेटा अपनी मा से क्या कहता है सुनिएगा मैं इस सदन में जितने लोग उपस्तित हैं, आप सभी की समवेदनाओं को आशूं को आमंतरन देती हूँ यदि एक भी आशू छलका तो मेरे गीत की सार्थकता होगी, वो बेटा अपनी मा से क्या कहता है सुनिएगा दो दिन हुए है तूने कहानी न सुनाई हर बार की तरहा न तूने खीर बनाई आने दो पाप से मैं सारी बात कहूंगा तुमसे न बोलूँगा न तुम्हारी मैं सुनूँगा ऐसा क्या हुआ के बताने से हैंकार दी पावली पे क्यों न आए पापा अभु की बाद और मित्रों विडंबना देखिये कि पूछ ही रहा था बेटा जिस पिता के लिए जुडने लगी थी लकडिया उसकी चिता के लिए पूछते पूछते वे हो गया निराश जिस वक्त तांगन में आई उसके पिता की लाश पूछते पूछते वह हो गया निराश जिस वक्त आंगन में आई उसके पिता की लाश बेटा थोड़ी देर उस लाश को देखता है थोड़ी देर अपनी मा को देखता है पुन्हा उस लाश को देखता है पुन्हा अपनी मा को देखता है गीत का अंतिम्बन और उस आठ साल के बेटे का प्रति उत्तर जो वो उस लाश को देख करके अपनी मा को देता है आपके बीच रखती हूँ मकसद मिला जीने का ख्वाब मिल गया पापा का जो काम रह गया है अधूरा पापा का जो काम रह गया है अधूरा लड़कर के देश के लिए करूंग मैं पूरा आशीरवाद दो मकाम पूरा हो इस वाई बहुत अच्छे वाई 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 एक बार जोड़दार तालिया नामिका के लिए बजा दीजेगा वाई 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 बहुत शादार बहुत उत्तंब